हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं शेफ अशोक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok.
तो आज मैं आपको बताऊंगा white chicken korma kaise बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और white chicken korma को आप इजीली घर पर भी बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 700 ग्राम विद बोन चिकन लिया है। आप बोनलेस चिकन का यूज़ भी कर सकते हैं। सबसे पहले चिकन को आपने अच्छी तरह से धोना है। एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें नमक डाल दीजिए और साथ में आपने इसमें थोड़ा सा lemon juice या विनेगर डालना है। नींबू या विनेगर के साथ चिकन को धोएंगे, चिकन की जो स्मेल है वो खत्म हो जाती है और इसका जितना भी ब्लड है वो सारा अच्छे से साफ हो जाता है। अच्छी तरह से lemon juice और नमक के साथ मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आपने इसमें पानी डालना है। पानी डालने के बाद आपने चिकन को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसी पानी के अंदर कम से कम पाँच से सात मिनट तक आपने चिकन को रहने देना है ताकि चिकन के अंदर जो एक्स्ट्रा ब्लड हो ना वो भी निकल जाए। तो ये चिकन को अच्छे से साफ करने का एकदम परफेक्ट तरीका है। और ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ मैंने दो प्याज और थोड़े से काजू लिए हैं। जो प्याज है उनको आपने रफली काट के एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है और जो काजू हैं उनको मैंने आधा घंटा पहले गर्म पानी में भिगो के रख दिया था ताकि वो सॉफ्ट हो जाए और एकदम फाइन पेस्ट बने उनका भी। ये देखिए प्याज को मैंने अच्छे से पीस लिया है और जो काजू हैं उनको भी आपने इसी तरह से पीस लेना है। यहाँ पे मैंने काजू टुकड़ा का यूज़ किया है, आप चाहें साबुत काजू का यूज़ भी कर सकते हैं ग्रेवी बनाने के लिए। और ये देखिए काजू को भी मैंने अच्छी तरह से यहाँ पे पीस लिया है और चिकन को भी यहाँ पे मैंने पाँच मिनट तक पानी में भिगो के रखा था। इसके बाद आपने चिकन को दो से तीन बार धो लेना पानी से, फिर मैरिनेट करेंगे। आधा छोटा चम्मच आप इसमें नमक डाल दीजिए और दो बड़े चम्मच आपने इसके अंदर दही ऐड करना है। चिकन को थोड़ा तीखा करने के लिए इसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे तो डेढ़ छोटा चम्मच भर के मैंने इसमें बारीक कटी हरी मिर्ची ऐड की है। आप चाहें green chilli paste भी डाल सकते हैं यहाँ पे चिकन को मैरिनेट करने के लिए। अच्छे से चिकन को मिक्स कर लेते हैं दही और नमक के साथ में। चिकन को ज़्यादातर दही और lemon juice के साथ ही क्यों मैरिनेट किया जाता है, क्योंकि ये दोनों ही एसिडिक ingredients होते हैं, ये चिकन को गलाने में हेल्प करते हैं। तो देखिए अच्छे से चिकन को मैरिनेट कर लिए, इसको रहने दीजिए दस से पंद्रह मिनट तक ऐसे ही। अब यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और एक बड़ा क्यूब इसके अंदर बटर ऐड करेंगे और साथ में इसमें एक तेज़पत्ता, एक छोटा सा पीस javitri ऐड करेंगे, दो छोटे पीस आपने इसमें दालचीनी के डालने हैं। खड़े मसालों से अच्छा फ्लेवर आ जाता है ग्रेवी के अंदर। साथ में दो से तीन छोटी इलायची डाल दीजिए और आठ से दस आपने इसमें काली मिर्च डालनी है, साबुत काली मिर्च। और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में बटर को आराम से आपने मेल्ट होने देना है। ज़्यादा हाई फ्लेम में बटर को मेल्ट नहीं करना है तो बटर ना जलने लग जाता है। और ये देखिए बटर मेल्ट हो चुका है। एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और अदरक लहसुन के पेस्ट को आराम से आपने मीडियम फ्लेम में यहाँ पे पकने देना है ताकि अदरक लहसुन के पेस्ट का जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है, जो कच्चा फ्लेवर होता है ना, वो खत्म हो जाए। और ये देखिए पेस्ट को यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से पका लिया है। इसके बाद हम इसमें प्याज का पेस्ट ऐड करेंगे, जो प्याज की प्यूरी हमने बना के रखी थी।
अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में प्याज के पेस्ट को तब तक पकाना है जब तक ये पकने के बाद अच्छी तरह से ना ऑयल ना छोड़ दे। तो जब आप प्याज के पेस्ट को पकाएंगे बहुत ज़्यादा छींटे मारेगा, ऊपर से कवर करके दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम में पकने दीजिए। आपकी गैस भी गंदी नहीं होगी और पेस्ट भी जल्दी पकेगा। यहाँ पे ये देखिए जो इसका मॉइस्चर है वो कम हो चुका है। इसके बाद आप प्याज के पेस्ट को ओपन में पकाइए। प्याज के पेस्ट का जो कच्चा टेस्ट है ना उसको ख़त्म करना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो ग्रेवी ना अच्छी नहीं बनती है। और ये जो javitri है इसको आपने निकाल देना है। javitri का जो अपना फ्लेवर है वो ग्रेवी के अंदर आ चुका है। और के देखिए प्याज ने पकने के बाद यहाँ पे अच्छी तरह से ऑयल भी छोड़ दिया है। अब हम इसके बाद इसमें चिकन ऐड कर देंगे, जो चिकन हमने मैरिनेट करके रखा था। और पानी नहीं डालना है आपने अभी यहाँ पे, क्योंकि चिकन भी पानी छोड़ेगा और दही का भी पकने के बाद पानी ही बनने वाला है। और अच्छी तरह से प्याज के साथ चिकन को मिक्स कर लेते हैं और गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है जब आप चिकन को प्याज के साथ मिक्स करें, नहीं तो दही के ना फटने के चांस ही रहते हैं। और के देखिए अच्छी तरह से मैंने चिकन को मिक्स कर लिया प्याज के साथ में। अब ऊपर से कवर कर दीजिए और मीडियम फ्लेम में चार से पाँच मिनट तक पकने दीजिए ताकि चिकन के अंदर जो मॉइस्चर है वो निकले। और के देखिए लगभग पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं चिकन ने यहाँ पे अच्छे से पानी छोड़ दिया है। और अभी हमने इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है क्योंकि चिकन की ना भुनाई करना बहुत ही ज़रूरी होती है। तो फिर से आपने ऊपर से कवर कर देना है। चिकन को वैसे ही आपने आठ से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकने देना है। तो ये देखिए टोटली यहाँ पे चिकन को पकते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और अच्छी तरह से घी भी छोड़ दिया चिकन की जो ग्रेवी है उसने। तो ग्रेवी के पकने के बाद इसी तरह से चलता है। जब ग्रेवी पकने के बाद अच्छी तरह से ऑयल छोड़ देती है, मतलब ग्रेवी अच्छे से पक चुकी होती है। और अब चिकन की ग्रेवी में मॉइस्चर कम है, तो इसके बाद आपने इसमें काजू का पेस्ट ऐड करना है। इसके बाद आप काजू का पेस्ट डालेंगे ना, अच्छी वाइटनेस भी आएगी और अच्छा टेस्ट भी आएगा। तो अच्छी तरह से काजू के पेस्ट को मिक्स कर लेते हैं। अब काजू के पेस्ट को ही आपने पकाना है। चिकन को पकते यहाँ पे पंद्रह मिनट हुए हैं, पर पंद्रह मिनट में चिकन पकता नहीं है। तो इसके बाद आपने चिकन को फिर से वैसे ही ऊपर से कवर करना है और दस मिनट तक चिकन को पकने देना है। तो दस मिनट के लिए गैस की फ्लेम मीडियम रखिए और पकने दीजिए इसको। और ये देखिए चिकन को पकते यहाँ पे टोटली पच्चीस मिनट हो चुके हैं और जो ग्रेवी है फिर से उसने अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दिया, काजू का पेस्ट भी अच्छे से पक चुका है यहाँ पे। और चिकन को भी अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेते हैं और लास्ट में आपने इसमें थोड़े से मसाले और ऐड करने हैं, उनसे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। थोड़ा सा आप इसके अंदर korma का मसाला ऐड कीजिए या फिर garam masala पाउडर डाल सकते हैं इसके अंदर। और थोड़ी सी आपने इसमें रोस्ट की kasoori methi ऐड करनी है और इसके साथ में आपने अच्छी वाइटनेस के लिए इसमें क्रीम ऐड करनी है। तो दो चम्मच भर के मैंने इसके अंदर क्रीम ऐड कर दी है। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं, थोड़ी सी कूटी हुई काली मिर्च भी इसके अंदर डाल सकते हैं या फिर black pepper पाउडर इसमें थोड़ा सा डाल सकते हैं, बट उससे ना कलर थोड़ा डार्क हो जाता है। और ये देखिए अच्छे से मैंने क्रीम को भी चिकन के साथ मिक्स कर दिया है। तो ये हमारा white chicken korma बन के तैयार हो चुका है। आप इसको खमीरी रोटी के साथ, लच्छा पराठा या नान के साथ खा सकते हैं। थोड़ा सा आप इसके अंदर keabra water डाल दीजिए हल्का सा और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends.